प्रधान मंत्री श्री नरेंदर मोदी के मार्ग दर्शन में देश के सबसे अधिक जणसंख्या वाले राज्य उत्तर प्रदेश में किसी अन्य राज्य की तुलना में सबसे ज्यादा शेहरों में विश्वस तरिये मेट्रो सेवा का विस्तार हो रहा है। पिछले पांच वर्षों में प्रदेश के चार महत्वपून शहरों लखनव, घाजियाबाद, नौईडा और ग्रेटर नौईडा में 83 किलोमीटर मेट्रो का संचालन प्रारंब हुआ है। साथी 131 किलोमीटर लंबे मेट्रो कॉरिडोर्स का निर्मान कार्य प्रारंब हुआ है। जिसमें कानपुर एवं आगरा शहरों की मेट्रो पर योजनाई शामिल है। भारत सरकार एवं उत्तर प्रदेश सरकार के संयुक्त स्वामित्व वाली कंपनी उत्तर प्रदेश मेट्रो रेल कॉर्पुरेशन ने राजधानी लखनव में 23 किलोमीटर लंबे उत्तर दक्षन मेट्रो रेल कॉरिडोर का निर्मान रिकॉर्ड समय में पूरा करने का कीर् अब प्रदेश के प्रमुख और द्योगिक नगर कानपुर में भी रिकॉर्ड समय में मेट्रो का सपना साकार होने जा रहा है। एवं राज्य सरकार द्वारा अनुमोदित की गई। कानपुर में 32.5 किलोमीटर लंबे दो कॉरिडोर इस तरह डिजाइन किये गए हैं कि ये शहर के प्रमुख स्थानों जैसे रेलबे स्टेशन, शेक्षिक संस्थानों, मार्किट और बड़े रिहाईशी इलाकों से होकर गुजरेंगे। 15 नवंबर 2019 को मुख्य मंत्री श्री योगी आदित्यनाथ और केंद्रिय आवास एवं शेहरी कार्य मंत्री श्री हर्दीप सिंग पुरी ने 32.5 किलोमीटर लंबे दो कॉरिडोर वाली मेट्रो रेल पर योजना के निर्मान कारे का शुभारंब किया। इसके बाद से ही आयाइटी कानपूर से मोती जील के बीच 9 किलोमीटर लंबे प्रायोरिटी कॉरिडोर पर अत्यनत तीवर गती से निर्मान कार्य हुआ। निर्मान के लगभग दो साल के अल्प समय में ही अब 10 नवंबर 2021 को मुख्य मंत्री योगी आदित्यनाथ की गरीम माई उपस्थिती में कानपूर में प्रायोरिटी कॉरिडोर पर मेट्रो के ट्रायल रन की तैयारी है। आने वाले कुछ ही दिनों में शहरवासियों को मेट्रो की सुविधा उपलब्द होगी। IIT से मोती जील तक 9 स्टेशन वाला प्रायोरिटी कॉरिडोर पूरी तरह एलिवेटिड है। इसके प्रमुक स्टेशन, IIT कानपूर, कल्यानपूर, SPM हॉस्पिटल, विश्व विद्यालय, गुरुदेव चौराह, गीता नगर, रावतपुर, लाला लाजपत राय हॉस्पिटल और मोती जील है। उत्तर प्रदेश मेट्रो की टीम ने निर्धारित समय पर निर्मान कार्य पूरा करने के लिए सिविल निर्मान से लेकर सिस्टम्स तक हर काम का लक्ष निर्धारित करके सटीक रणनीती से उसे आगे पढ़ाया। कोविड की दो लहरों की गंभीर चुनौती के बीच भी काम की गति को उत्तर प्रदेश मेट्रो की टीम ने बनाई रखा। साथ ही निर्मान में कई इनोवेशन भी किये गए हैं। स्टेशनों के तेज निर्मान के लिए देश में पहली बार डबल टी गर्डर का प्रयोग किया गया। 25 जुलाई 2020 को पहले डबल टी गर्डर रखे जाने के महज साढ़े साथ महिने की कम अवधी में सभी नौ स्टेशनों के निर्मान के लिए डबल टी गर्डर रख दिये गए। कानपुर मेट्रो के निर्मान कारे को परियावरन एवं सुरक्ष प्रबंधन के लिए ISO 14001 एवं ISO 45001 प्रमान पत्र भी प्राप्त हुआ है। गुरुदेव चौराहा स्थित कानपुर मेट्रो का टेपो भी बन कर तयार है। यहीं से पहले कॉरिडोर की ट्रेनों का संचालन और उनका रख रखाव किया जाएगा। कानपुर मेट्रो पर योजना के लिए अल्ट्रा मॉडर्न तकनीक से लैस तीन कोच वाली 49 ट्रेन आनी है। यह अत्यधुनिक ट्रेन गुजरात के सावली में मेकिर इंडिया भियान के तहट निर्मित है। 28 सितंबर 2021 को पहली प्रोटोटाइब ट्रेन आने के बाद से ट्रेन के पहुँचने का सिलसिला जारी है। लगभग 11,076 करोड रुपए की अनुमानित लागत वाली कानपुर मेट्रो रेल पर योजना यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक द्वारा विद्ट पोशित है। इसमें EIB की भागिदारी करीब 5,000 करोड रुपए है। UPMRC कानपुर वासियों को सुगम, सुरक्षित और विश्वस तरिये मेट्रो रेल सेवा उपलब्ध कराने के दिशा में तेजी से कदम बढ़ा रहा है। कानपुर मेट्रो प्रगती के बढ़ते कदम